नमस्कार दोस्तों सागत आपको हमारे यूट्यूब चैनल जोब न्यूज नाव में अब मैं आपको मिनिस्ट्री और सोस्ल जेस्टिस और इंपार्मेंट भरती 2019 के बारे में बताना चाहूंगी इसमें हमारे रिसेर्च ओफिसर और रिसेर्च इन्वेस्टिगेटर के पदों पर जो वैकेंशीज हैं वो खाली हैं लेकिन उससे पहले आप हमारे चैनल जोब न्यूज नाव को सब्सक्राइब जरूर कर लीजेगा और बैल आइकन को प्रेस करके रखेगा ताकि आपको हमारे चैनल की लेटेस्ट अपडेट हैं जो वो मिल सकें और वीडियो को लाइक और सेयर जरूर कीजेगा चलिए ठीक है अब मैं आपको बताती हूँ मिनिस्ट्री ओफ सोशल जेस्टिस और एंपार्मेंट में रिसर्च ओफिसर और रिसर्च इंवेस्टिगेटर के पदों पर जो एकन्सी है उसके लिए आप कैसे अपलाई कर सकते हैं ठीक है तो उनके लिए हमें क्या करना है हमारे लैप्टोप या कंप्यूटर में गूगल में जाके हमें टाइप करना है मिनिस्ट्री ओफ सोशल जेस्टिस और इंपार्मेंट रिकूट्मेंट 2019 ठीक है फिर उसके बाद हमें क्या करना है हमें एम एंटर करेंगे तो हमारे पास यह वाड़े जो पीज है वो उपन हो जाएगा इसमें हमें फास्ट इस पर क्लिक करना है ठीक है फिर में सिद्धा यह नहां पर रिकूट्मेंट और पोस्ट रिसर्च ओफिसर और रिसर्च इन्वेल इन्वेलिटर ठीक है तो हम इसको ओपन करेंगे तो हमारे पास यह वाड़े जो पीडियाफ है वो उपन हो जाएगी इसमें हमें वेकेंसी नोटिस दिया गया ह है ठीक है रिसर्च ओफिसर्च की हमारे पास दो पोस्ट है इनकी पेडिमेंट है पैतिस जार पर मन्त प्लस तू थाउजंड पर मन्त वाड़ कमिनियन्स अलावांस ठीक है एलिजिबिल्टी मास्टर्स डिग्री तू यह एक्सपीरियंस और मिनिमम एज लिमेंट कॉंट् 45 होनी ची है रिसर्च इन्वेलरीगेटर की फोर पोस्ट है पेडिमेंट है 27,000 उसके अलावा है 1,000 अलावेंस ठीक है बैचलर डिग्री होनी ची है टू एर्स एक्सपीरियंस और मिनिमम फोटिफाइव होनी ची है माक्सम मिनल फोटिफाइव से जादा नियुंचे दा इलिजिबल कॉंट एपलिकेंट वुफिल दा अबो क्वालिफिकेशन इलिजिबली में सब्मित देर अप्लिकेशन इंदा अटेस्ट पर्फॉर्मा टू अंडर सक्रेटरिय निशनल कमिशन पोर बेक्वर्ड ग्वर् विदिन फिफ्टी डेज उफ प्विलिकेशन ऑफ एडवर्टाइजमेंट इस एठारा चार दोहजार उन्नीस तो इसके लिए हमें जो ये नीचे हमें जो देया गया है इस पे हमें अपनी सारी जो डीटेल्स हैं वो फिल करनी है और फिर हमारे हम इसे एक एंविलप में डालके हम इसको इसवाड़े अड्रेस पे जो है जो सेंड कर सकते हैं ठीक है ये वाड़ा जो अड्रेस है एसनल कमिशिन फॉर बैक्वर्ड ग्लासेज ठीक है ज़न्यवाद दोस्तों